Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So आज हम डिस्कस करेंगे about Nifty, bank Nifty and some stocks. This video is only for education purpose. अगर आपको कोई भी चीज़ लर्निंग पर्पस से सीखनी है तो uh, मेरे WhatsApp नंबर है, इस पर आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। And this is my Telegram group, जहाँ पर दिस चैनल के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स होंगी वो आपको इस ग्रुप पे मिल जाएंगी, ठीक है। कोई भी नई वीडियो आती है तो वो डायरेक्टली इस ग्रुप पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो बात करते हैं हम first of all Nifty. Nifty को अगर हम देखेंगे तो Nifty आज एक छोटी सी रेंज में ट्रेवल किया है, ठीक है। एंड ये जो इस इस स्ट्रक्चर को थोड़ा समझ के चलना, lower high lower low structure बनता जा रहा था, ठीक है। अब ये रिसेंटली अपने लास्ट हाई को ब्रेक करने के करीब आ गया है ना। तो अगर ये ब्रेक हो जाता है तो हमें एक बुलिशनेस साइन हमें मिल जाएगा, ठीक है। सत्रह हज़ार आठ सौ के अराउंड ये आपको स्ट्रक्चर मिल जाएगा कि अब स्ट्रक्चर हमारा बुलिश हो गया, ठीक है। तो अगर ये रिसेंट हाई को ब्रेक कर देता है ना, तो ये जो lower high lower low structure है वो ब्रेक हो जाएगा आपका, है ना। और वो ब्रेक हो जाएगा मतलब अब हमें बुलिश साइन मिल जाएगा। और कंप्लीट बुलिशनेस अगर हम देखें तो अगर ये एक दो दिन सत्रह हज़ार आठ सौ चौवन के ऊपर रुक जाता है ना, तो हमें यहाँ के बाद कौन से लेवल तक की जर्नी दिख जाएगी, ये लेवल तक की, यानी अट्ठारह हज़ार एक सौ तक की जर्नी आपको दिख जाएगी, ठीक है। कब? सत्रह हज़ार आठ सौ चौवन के ऊपर एक दो दिन अगर सर्वाइव भी कर जाता है तो भी आपको अट्ठारह हज़ार एक सौ की जर्नी दिख जाएगी, ठीक है। This is about Nifty. अगर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है, ठीक है, तो lower low lower high continuous रहेगा, ठीक है, जब तक इसे ब्रेक नहीं करता है ना। इसे ब्रेक नहीं करता, देखो पहले भी इस हाई के पास तक गया था एंड फिर प्रॉफिट बुकिंग आई तो कहाँ इसके लो के नीचे तक आया, ठीक है। तो जस्ट इसके करीब ही आ गया था और उसके बाद भी प्रॉफिट बुकिंग आई। तो अभी ये नहीं है कि हाँ प्रॉफिट बुकिंग आएगी या फिर ये कंटिन्यू रैली करेगा, कुछ नहीं कंफर्म है ना। तो मार्केट जैसा करे वैसे हमें फॉलो करना है, ठीक है। सो अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है, ऊपर सर्वाइव करता है, तो हमें बुलिश हो जाना है। मार्केट अगर जब तक इसको ब्रेक नहीं करता तब तक हम यहाँ इस पॉइंट पे बेयरिश होने में ज़्यादा बेनिफिट है ना। मैं नहीं कह रहा बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग है, नहीं नहीं है ना, बट हाँ इसका ऐसे ले लेके आप बेरिश थोड़ा सा हो सकते हैं ना। बट अगर इसको ब्रेक कर ले ऊपर आ जाए तो फिर हम बुलिश होने में भी टाइम नहीं लगा है ना, क्योंकि एक ये काफ़ी दिनों से यानी 2023 दिसंबर से, दिसंबर से भी पहले से ही होगा, ठीक है, तब से ये lower high lower low structure बनाता जा रहा है। तो उसको अगर ब्रेक करता है तो आपको इसे समझ के चलना है ना। सो क्लियर रखना। नेक्स्ट अगर हम बात करें bank Nifty की, banknifty जो हमने ट्रेंड लाइन की पहले भी बात की है, उस ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी थी, है ना। गैप अप ओपन हुआ था लेकिन लास्ट डे उसने नीचे आके क्लोजिंग दी थी। आज गैप अप ओपन हुआ, उसका इसने सपोर्ट लिया और बुलिश मूवमेंट स्टार्ट कर दी। तो bank nifty की बात करें, bank nifty ने अपना रेजिस्टेंस ब्रेक किया है, ठीक है, ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस ब्रेक किया है। एक और रेजिस्टेंस इसे भी ब्रेक करना है, वही lower high lower low structure का, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस और ब्रेक करना है इकतालीस हज़ार छः सौ सत्तर करीब, है ना। तो ये रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो ये भी बुलिश मूवमेंट के लिए तैयार हो जाएगा, रेडी हो जाएगा। और इसके बाद 300 पॉइंट और हैं, ये बयालीस हज़ार के ऊपर जैसे ही जाता है और सर्वाइव करता है तो आप चौवालीस हज़ार, तियालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार की रैली के लिए तैयार हो जाना, है ना। बयालीस हज़ार को अगर ये सपोर्ट की तरह यूज़ करने लग जाए, ठीक है, तो फिर, फिर बियरिशनेस या प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ये सब चीज़ें छोड़ देना, है ना। अगर बयालीस हज़ार के ऊपर रुक जाए दो तीन दिन तो आप तैयार हो जाना, ठीक है। So that's for banknifty. एक क्या हो सकता है, एक सिनेरियो ये हो सकता है कि हाँ यार ये थोड़ा ऊपर जाए, ठीक है, और यहाँ पर रिजेक्शन लेके इस ट्रेंड लाइन को बना के रखना, नेक्स्ट टाइम आके ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके और फिर ब्रेक करे, है ना। ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है डायरेक्टली ब्रेक कर दे, है ना, किसी दिन गैप अप गैप डाउन के साथ ब्रेक कर दे। तो ये लेवल भी इंपॉर्टेंट है, है ना। एंड ट्रेंड लाइन के इसने ऑलरेडी सपोर्ट ले लिया, तो बुलिश है, कंफर्मेशन और हो जाए तो ये काफ़ी अच्छी ट्रेड रहेगी फॉर नेक्स्ट वीक्स वगैरह, है ना। So that's for banknifty. And levels क्या हैं, यहाँ पे लेवल सारे मेंशन है, आप देख लेना। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो मैंने बता दी। नेक्स्ट अगर हम बात करें, so next is HDFCbank। HDFCbank ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया था, ठीक है, जब इसके रिजल्ट का प्रीव्यू टाइप का बताया था कंपनी ने कि हाँ अच्छा रिजल्ट आने वाला है, तो उस दिन काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया था और दो तीन दिन से उसी रेंज में कंसोलिडेशन कर रहा है। तो रेंज जब तक ब्रेकआउट नहीं हो, सस्टेन नहीं करे, तब तक कोई ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं है। बट रेंज ब्रेकआउट हो तो 1668 के ऊपर हम बाय कर सकते हैं for the target of 1682 and 1700, ठीक है। 1700 तक के लिए हम टारगेट के लिए बाय कर सकते हैं। 1650 के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of 1635 and 1615, ठीक है। तो इसके लिए हम सेल कर सकते हैं। बात करें कि इसमें स्टॉप लॉस क्या लेके चलेंगे, तो स्टॉप लॉस आपको लेके चलना है, जब आप बाय करेंगे तो आपको स्टॉप लॉस लेके चलना है 1664, और जब आप सेल करेंगे तो आपको स्टॉप लॉस लेके चलना है 1660, ठीक है। 1664 फॉर बाइंग एंड 1660 फॉर सेलिंग, ठीक है। तो ये आपके स्टॉप लॉस रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अबाउट axisbank, तो axisbank आ, कल इसने ट्रिपल रेड कैंडल बनाई थी and that is bearish pattern, but आज उसके बाद इसने ये कैंडल बनाई है इनसाइड कैंडल, ठीक है। इनसाइड कैंडल काफ़ी बुलिश पैटर्न होता है और ये रेड कैंडल के बाद यानी एक प्रॉफिट बुकिंग के बाद ही जनरेट होता है, ठीक है। तो प्रॉफिट बुकिंग के बाद अब ये इनसाइड कैंडल बन गई, तो अब ये ये रेड कैंडल वाला वर्क करेगा, ये ये इनसाइड कैंडल। तो अभी रिसेंट जो है इनसाइड कैंडल है, तो हम थोड़े से बुलिश हो जाएँगे, ठीक है, थोड़े से बुलिश हो जाएँगे। और आ, कब बुलिश, प्रॉपर बुलिश होंगे? जब तक ये लेवल नहीं ब्रेक कर देता, दोनों दिन का हाई ब्रेक नहीं कर देता तब तक हम प्रॉपर बुलिश नहीं होंगे, दोनों दिन का लो ब्रेक नहीं कर देता तब तक हम बियरिश नहीं होंगे। तो बियरिश कब होंगे, बुलिश कब होंगे, ये क्लियर रखना। ये दोनों कैंडल का यानी फर्स्ट सेकंड जो लास्ट टू कैंडल्स हैं उनका हाई एंड लो ये मार्क कर लेना, ये ब्रेक होता है तो बेरिश हो जाना, और क्योंकि आ, तीन रेड कैंडल बियरिश साइन है और ये इनसाइड कैंडल बुलिश साइन है, ठीक है। तो जे जो ब्रेकआउट दे उस डायरेक्शन में आप मूवमेंट स्टार्ट कर देना। और लेवल की बात करें तो 857 के ऊपर हमें बाय करना है for the target of eight eight sixty seven, eight seventy five, ठीक है। एंड स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस इसमें आपको लेके चलना है 853 का, है ना। 857 के ऊपर बाय करना है, 853 का आपको स्टॉप लॉस लेके चलना है, ठीक है। सेलिंग की बात करें 848 के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of 840 and 832, ठीक है। ये दो टारगेट के लिए हम सेलिंग कर सकते हैं। एंड स्टॉप लॉस नीचे की साइड अगर हम बात करें तो स्टॉप लॉस आपका 851 का लेके चलना है, है ना, थ्री पॉइंट्स का स्टॉप लॉस लेके चलना है, ठीक है। बट ये जो भी मैं पॉइंट्स बताता हूँ, जो भी लेवल बताता हूँ, वो सुबह फर्स्ट टू कैंडल और लास्ट टू कैंडल के लिए वैलिड नहीं है ना। यानी फर्स्ट टू कैंडल में आपको पता है वोलेटिलिटी हाई रहती है, कभी ऊपर जाता है नीचे आता है, कुछ भी हिट कर लेगा। तो हमें ट्रेड ही दस बजे इनिशिएट करनी होती है, पौने दस बजे इनिशिएट करनी होती है। इनिशियल जो वोलेटिलिटी है उसे हो जाने दो, है ना, मार्केट को अपने प्रॉपर वैल्यूज़ पे आ जाने दो, उसके बाद हमें ट्रेड इनिशिएट करनी होती है। उसके बाद जो मार्केट में है यानी जो सेंटिमेंट है उसी हिसाब से मार्केट मूवमेंट करता है। और इनिशियली क्या होता है, first two candle last two candle में, फर्स्ट टू कैंडल स्पेशली उसमें बिगिनर काफ़ी तेज़ी से बाइंग सेलिंग करते हैं एंड वो फ्लक्चुएशन फालतू होता है ना, तो उस पर मत करना, वो हीरो टू ज़ीरो या वो गैम्बलिंग के लिए ठीक है। बट हाँ, हमें यहाँ ध्यान रखना है ट्रेडिंग पर्पज़ स्टॉक्स में तो हमें दस बजे के बाद आराम से सेटल होने देना है, उसके बाद मूवमेंट को चेक करके चलना है, ठीक है। So that's for Axis bank. Next अगर हम बात करें रिलायंस, रिलायंस ने आज पूरी प्रॉपर डोजी कैंडल बनाई है, ठीक है। दिख भी नहीं रहा है, नहीं लग रहा है कि ये लास्ट कैंडल है, रेड कैंडल है ना। तो प्रॉपर डोजी कैंडल रिलायंस ने बनाई है। अब वैसे भी ये पाँच दिनों से यहीं कंसोलिडेशन कर रहा है। वैसे भी ये मंथ आपका रिजल्ट सीज़न है, तो रिजल्ट सीज़न में क्या होता है कि कभी मूवमेंट होते हैं, फिर कंसोलिडेशन होता है, फिर रिजल्ट पे छोड़ देते हैं कि हाँ रिजल्ट अगर उस जो एक्सपेक्टेशन है, ये क्या था एक्सपेक्टेशन का, ये कंसोलिडेशन। अब जो एक्सपेक्टेशन पे रिजल्ट आता है तो भी कई बार कंसोलिडेशन हो जाता है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन से ऊपर आ जाता है तो ये मूवमेंट दे देता है, एक्सपेक्टेशन से नीचे आ जाता है तो ये थोड़ा सा ऊपर ले जाके नीचे गिरा देते हैं। ऊपर क्यों ले जाते हैं कि ताकि आपको लगे कि हाँ रिजल्ट तो पॉजिटिव है, आप बाय करो और वो बड़े प्लेयर सेल करना है, ठीक है। सो इस टाइप से चलता है। रिजल्ट मंथ है तो उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना। लेवल की बात कर लें तो रिलायंस में आपका टू थ्री फोर फाइव के ऊपर हम बाय कर सकते हैं अगर वहाँ सस्टेन करें for the target of two three seven zero and two four zero zero, ठीक है। ये दो टारगेट के लिए बाय कर सकते हैं। सेल आप टू थ्री वन फाइव के नीचे करेंगे sell and two two nine two and two two seven zero, ये आपके सेलिंग के टारगेट होंगे। अगर हम बात करें इसकी स्टॉप लॉस की तो टू थ्री थ्री फोर आपकी बाइंग स्टॉप लॉस होगी and two three three five आपकी सेलिंग स्टॉप लॉस होगी, ठीक है। सो ये स्टॉप लॉसेस हैं हमारी, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें हम, ओके एस बी आई। तो एस बी आई ने अगर हम देखें तो लाइन चार्ट में अगर आप देखोगे तो ये ब्रेकआउट दे दिया, यानी क्लोजिंग बेसिस पे ये जो रेंज थी काफ़ी महीनों से जिसमें फंस रहा था उसको ब्रेकआउट दिया है। यहाँ बुलिश सिनेरियो क्लियरली दिख रहा है एंड अब इसे बस कल या अगर यहाँ गैप अप ओपन होता है इसका सपोर्ट लेता है तो ये अपने नेक्स्ट लेवल, अब अब इसमें टारगेट थोड़े बड़े होंगे ना, तो अगर thirty three point five six के ऊपर सर्वाइव कर लेता है तो फाइव फोर्टी यानी डेढ़ दो परसेंट का मूवमेंट ये एक दिन में दे देगा ना। एंड अगर बात करें उसके ऊपर तो फाइव फोर्टी फाइव, ये दो टारगेट तो ये काफ़ी जल्दी एक दो दिन में ही अचीव करा देगा अगर फाइव थर्टी थ्री के ऊपर ये सस्टेन करने लग गया, ठीक है। एंड अगर हम बात करें फाइव ट्वेंटी एट के नीचे जाता है तो five twenty three and five hundred and eighteen ये दो टारगेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में होंगे, ठीक है। अभी अगर वन साइडेड मुझे कुछ करना है तो मैं इसको बाय करके चल सकता हूँ और आज का लो जो होगा फाइव ट्वेंटी सेवन उसका स्टॉप लॉस लेके चल सकता हूँ, ठीक है। सो ये एक स्ट्रेटजी होती है, बट हाँ लेवल आप लेवल ट्रेडिंग करो, लेवल इंपॉर्टेंट होता है, लेवल पे सस्टेन करना, ये चीज़ें ही सीख के चलनी है ना। So that's for S B I. S B I में अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो फाइव थर्टी टू आपकी स्टॉप लॉस होगी, नहीं हाँ ओके फाइव थर्टी टू आपकी स्टॉप लॉस होगी फॉर सेलिंग साइड। एंड अगर हम बाइंग की साइड बात करें तो फाइव थर्टी आपकी स्टॉप लॉस होगी फॉर बाइंग साइड, ठीक है। तो ये स्टॉप लॉसेज हैं for S B I. Next अगर हम बात करें that is Tata motor. Tata motor ने कल गैप अप किया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट दिया और आज इसका बनता है कि थोड़ी देर कंसोलिडेशन करे, यानी ये जो इसने ब्रेकआउट दिया है उसको सस्टेन कर रहा है, ये शो करना होता है ना। नेक्स्ट ये है कि हाँ फिर नेक्स्ट मूवमेंट स्टार्ट होगा, कब होगा, कल सेकेंड हाफ में या परसों, ठीक है। तो ये दो दिन है मूवमेंट के ना, कल सेकेंड हाफ में भी नहीं, हाँ परसों ही होना चाहिए, ठीक है। तो That is Tata motor के अगर लेवल ट्रेडिंग की बात करें तो 466 के ऊपर हम बाय कर सकते हैं for the target of 473 and 481। 459 के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of four four fifty two and 443, ठीक है, ये टारगेट के लिए। 443 के नीचे जाना अभी ज़रूरी यानी है नहीं, तो अगर यहाँ पर आए तो हम बाय भी कर सकते हैं, यानी अगर ऊपर से गिर रहा है तो हम यहाँ पे छोटा सा रिस्क लेके बाय भी कर सकते हैं, ठीक है। एंड सेल ऑन राइज नहीं कर सकते इसे, बाय ऑन डिप कर सकते हैं जब तक ये फोर फोर फोर्टी टू को सपोर्ट को सपोर्ट यूज़ कर रहा है फोर फोर्टी टू का, है ना, उसके बाद नहीं, अगर वो ब्रेक हो जाता है तो नहीं। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is Adani enterprises. Adani enterprises ने आज कुछ नहीं, उसी वही लेवल है हमारे, वहीं जाके हिट किया और वहाँ से थोड़ी सी रेड कैंडल बनाई है ना। सो ये कोई मूवमेंट नहीं है काउंट करने के लिए अडानी के लिए, है ना। तो अडानी के वही लेवल है जो कल हमने डिस्कस किए थे, 1827 के ऊपर बाय कर सकते हैं for the target of 1890 and 1940, and 1760 के नीचे सेल कर सकते हैं for the target of 1685 and 1600, ठीक है। एंड आज की कैंडल का लो आपका स्टॉप लॉस होगा for buying side and high आपका स्टॉप लॉस होगा फॉर सेलिंग साइड, ठीक है। सो सेलिंग साइड इतना बड़ा भी मत लेना, 1800 is sufficient for selling side अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो। So that's for Adani. I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी, है ना। यहाँ अगर हम बात करें तो रिलायंस पे नज़र रखना, क्यों? क्योंकि रिलायंस ने आपको डोजी कैंडल दी है ना, तो डोजी कैंडल में मूवमेंट जो होगा वो स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। सो एक रिलायंस पे आप नज़र बना के रखना। कल टी सी एस का भी रिजल्ट है, थोड़ा टी सी एस पे, आई टी सेक्टर्स पे भी आप नज़र बना के रख सकते हैं ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें, देखेंगे आ, कल क्या होता है टी सी एस में, है ना। और अगर आपको ये वीडियो में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर, कर सकते हैं। मेरा पर्सनल नंबर मैंने यहाँ सेकंड स्लाइड में शेयर कर रखा है, उस पर आप कोई भी डाउट हो तो डिस्कस कर सकते हैं ना। So thank you.